जय माता की दोस्तों, कैसे हो आप सब दोस्तों? आप सभी का हार्दिक स्वागत है Mahakali Bhagat Gyan यूट्यूब चैनल में। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आप सभी भक्तों को बताने वाली हूँ, पाँच मिनट में किसी भी देवी देवता की सवारी बुला सकते हो। आज ही अपनी पूजा में ये एक काम करना शुरू कर दें। जी हाँ भक्तों, आज मैं आपको एक ऐसा कार्य बताने जा रही हूँ जो काली माँ के, जो अनेक देवी देवताओं के भक्तों को अपनी पूजा में ये कार्य ज़रूर करना चाहिए। अगर आप चाहते हो ना कि आपके शरीर में आपके देवी देवता आए, बिना गुरु के आए, तो आपको अपनी पूजा में ये कार्य ज़रूर करना चाहिए। जो कार्य मैं आप लोगों को इस वीडियो में बताऊंगी वो बहुत आसान कार्य है, लेकिन ये कार्य कुछ ऐसा है जो कुछ लोग मतलब करना चाहेंगे और कुछ लोग नहीं करना चाहेंगे। अब देखिए, कहते हैं कुछ पाने के लिए हमें भी अपना खोना पड़ता है, तो आपको क्या खोना पड़ेगा? आपको कुछ नहीं खोना है, थोड़ी सी मेहनत करनी है, बस कंटिन्यू ही आपको माता का कार्य करना है। ज़्यादा नहीं, आप एक महीना तक मेरे कहने से करके देख लो, उसके बाद आपको अपनी आंखों से खुद चमत्कार दिख जाएगा। जब आप माँ काली को अपने शरीर में बुलाओगे, माँ काली पाँच मिनट नहीं लगाएगी आपके शरीर में आने में। जब आप अपने देवता को अपने शरीर में बुलाओगे तो आपका देवता भी पाँच मिनट नहीं लगाएगा आपके शरीर में आने में, क्योंकि आपने ये एक ऐसी साधना करी है जिस साधना से कोई भी देवी देवता आपके शरीर में तुरंत ही स्वयं प्रकट हो सकता है। तो मैं आपको इस वीडियो के माध्यम से पूरी जानकारी के साथ बताऊंगी। बताने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट आपसे करना चाहती हूँ, अगर आप लोग Mahakali Bhagat Gyan यूट्यूब चैनल पे नए आए हो तो चैनल को जल्दी से subscribe to like share comment ज़रूर कर लेना और बेल आइकन को ऑल पे सेट कर लेना, ताकि हमारी जो भी न्यू वीडियो आए उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आप सभी भक्तों के पास पहुँचे। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा काली माँ के सभी भक्तों तक शेयर कर देना, ताकि सभी भक्त माँ काली को इस कार्य को अपनी पूजा में करके अपने शरीर में बुला सकें। चाहे कोई काली माँ का भक्त हो, चाहे फिर वो किसी भी देवी देवता का भक्त हो। अगर आप चाहते हो कि आपके देवी देवता आपके शरीर में आए, सवारी रूप में आए, तो आपको कुछ नहीं करना है। गुरु आप जब बनाओगे बना लेना, जब भी आपको कोई अच्छा गुरु मिलता है तो आप गुरु बना लेना, बाकी बिना गुरु के ही आप अपने देवी देवता को शरीर में बुला सकते हो। कैसे बुला सकते हो मैं आपको बता रही हूँ, ध्यान से सुन लो, बारीकी से समझ लो। सबसे पहले देखिए, जब आप अपने देवी देवता की पूजा पाठ करते हैं, जैसे काली माँ की पूजा पाठ करते हैं, ठीक है, कितने टाइम की करते हैं? दो टाइम की करते हैं, सुबह की और शाम की। कुछ कुछ लोग ऐसे भी हैं जो केवल एक ही टाइम की करते हैं, कुछ लोग सुबह कर लेते हैं उसके बाद वो करते नहीं हैं। तो ये जो मैं आपको पूजा बताने जा रही हूँ ना, ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अगर आप सवारी बुलाना चाहते हो तो सवारी इसी पूजा से आएगी, बिना गुरु के। जब तक ये पूजा नहीं करोगे तो सवारी आपके शरीर में नहीं आ सकती है। और ये पूजा क्या करनी है, जैसे देखिए आप अपने घर में सुबह पूजा कर रहे हैं, ठीक है, और उसके बाद आप शाम को कर रहे हैं, तो आपको माता की पूजा चार टाइम की रखनी पड़ेगी। चार टाइम समझ रहे हो?
सबसे पहले सुबह आपको स्नान करके सुबह माता की पूजा करनी है, ठीक है। उसके बाद आफ्टरनून में यानी कि दोपहर में माता को भोग देना है। आप दिया मत जलाओ दोपहर में, ना धूप बत्ती लगाओ, केवल एक कपूर जला के माँ को लौंग बतासे का भोग दो दोपहर के टाइम, ठीक है। कितने बजे? सुबह आपको जल्दी कर लेनी है पूजा और दोपहर को आपको एक दो बजे के आसपास माता को भोग दे देना है लौंग बतासे का, ठीक है। ये दो टाइम हो गए। तीसरा टाइम आ गया आपका शाम का। शाम सात बजे के आसपास माँ को जोत जलाइए माता के मंदिर में और माँ काली को लौंग बतासे का भोग लगाइए, ठीक है। तीन टाइम हो गए। अब उसके बाद आपको चौथा टाइम कौन सा रखना है? चौथा टाइम रखना है रात्रि बारह बजे का। रात्रि बारह बजे में भी आपको थोड़ी सी जोत में तेल डाल लीजिएगा सरसों का, ठीक है। सबसे अच्छा होगा कि आप सरसों के तेल का ही जोत या दिया जलाएं, क्योंकि सरसों का तेल माँ काली को बहुत ज़्यादा प्रिय है। तो आपको रात्रि बारह बजे माता की जोत जला लेनी है और धूपबत्ती भी लगा देनी है और उसके बाद कपूर जला के माता को भोग दे देना है, ठीक है। बस ये जो मैंने आपको चार टाइम की सेवा बताई है ना, मतलब चार टाइम आपको माँ को भोग देना है, यही एक ऐसी सेवा है जो आपके शरीर में किसी भी देवी देवता को प्रकट कर सकती है। ऐसा नहीं है कि आपको ये सेवा करने से केवल काली माँ की सवारी आएगी, उस देवी देवता की सवारी आएगी जिसको भी आप बुलाना चाहते हो, जिसको अपने शरीर में बैठाना चाहते हो। अब जैसे सभी लोग हैं उनके घर में काली माँ भी पूजती है, ठीक है, मसानी माँ भी पूजती है, दक्षिणेश्वर काली भी पूजती है, दुर्गा माता पूजती है, सब देवी देवता उनके घर में पूजते हैं, ठीक है। किसी के घर में मसान पूज रहा है, किसी के घर में बावरी पूज रहे हैं, किसी के घर में कलवा पौन पूज रहा है, किसी के घर में हर तरह से मतलब अनेक लोगों के घर में हर देवी देवताएँ पूजते हैं। तो इसका मतलब ये है कि जब आप ये सेवा शुरू करोगे ना तो माँ काली की शक्ति बहुत बड़ी है। ये एक ऐसी शक्ति है कि जो देवता भी तुम्हारे शरीर में नहीं आ रहा होगा ना, वो भी आगे दौड़ता दौड़ता आएगा। क्यों आएगा दौड़ता दौड़ता? काली माँ के कहने से। तो इसीलिए माँ काली की शक्ति ऐसी है जो किसी भी देवता को और किसी भी देवी को आपके शरीर में खींच के लेके आ सकती। पाँच मिनट नहीं लगेगा आपके शरीर में आने में। तो जैसी मैंने आपको ये सेवा बताई है, बस यही एक सेवा है जो आपको पूजा करनी है चार टाइम की। आप ये करना शुरू कर दो, जब भी आप करना चाहो, आज से करना चाहते हो आज से कर लो, नहीं तो कल से कर लेना। जब भी ये सेवा शुरू करोगे तो कम से कम एक महीना तक कंटिन्यू करो, उसके बाद आप देखना आपके शरीर में कैसे सवारियाँ एक एक करके खेलती चली जाएंगी। तो मैंने आपको अच्छे से समझा दिया। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय माँ काली, हर हर महादेव।